जय हिंद दोस्तों, मैं अब्दुल कलाम आजाद RZ Classes में आपका स्वागत करता हूं। ये हमारा एक्सरसाइज 3.2 का इंट्रोडक्शन वीडियो है। इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि दो रैखिक समीकरण अगर दिए गए हैं तो उनको ग्राफी विधि से कैसे उनका सोल्यूशन ज्ञात कर सकते हैं। साथ में हम दो रेखाओं के बिहेवियर्स के बारे में जानेंगे, क्या वो संगत हैं या असंगत है, क्या उनका कोई अनुपातिक तौर पे या किसी अनुपातिक सूत्र के द्वारा हम उनके संगत या असंगत होने के बारे में जान सकते हैं। इन सब चीजों की चर्चा इस पूरे वीडियो में करेंगे, तो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा था, लास्ट हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट में हमने देखा था कि अगर किसी रैखिक समीकरण को, ये हमारा एक रैखिक समीकरण है और इसका अगर ग्राफ बनाए तो कुछ इस तरह से बनता है। अब इस ग्राफ पे आप बताओ कितने इसके हल होते हैं, कितने सॉल्यूशन होते हैं। इस रेखा के ऊपर जितने भी बिंदु उपस्थित होंगे वो सारे के सारे इस समीकरण के हल होंगे, इस रेखा के समीकरण होंगे। जैसे देखो जीरो और दो, अब यहाँ पे जीरो और दो आपने टू इंटू टू किया तो फोर, यानी कि जीरो और दो इस रेखा पर स्थित है और चार जीरो भी इस पे स्थित है और भी बहुत सारे अन्य बिंदु होंगे। तो यानी कि अगर एक रेखा है तो उसके कितने हल होंगे, उसके अनंत हल होंगे। ये हम लोग पहले से जानते हैं, इस चीज को आप हमेशा दिमाग में रखिएगा। एक रेखा है तो उसके कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। अब आइए हम यहाँ पे बात करते हैं रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफी विधि से हल। तो ग्राफी विधि से हल तो करेंगे, पहले उससे पहले पॉइंट जानते हैं। ये एक हमारा रैखिक समीकरण दिया three x plus four y बराबर ट्वेंटी, दूसरा रैखिक समीकरण दिया हुआ। अब अगर देखो x बराबर चार, x बराबर चार और y बराबर दो अगर रखें यहां पर पहले वाले में तो क्या हो जाएगा, देखो चार माइनस टू इंटू टू यानी कि जीरो, चार माइनस चार बराबर जीरो, यानी इसका हल होगा पहले वाले का। दूसरे वाले में रखा जाए जरा तो three into four plus four into two, तीन चौको बारह, चार दूनी आठ बराबर बीस, देखो ये भी हल हो गया। तो अब ये जो है x बराबर चार और y बराबर दो, ये हमारा इसका हल है और ये हमारा इसका हल है। हम लोग जानते हैं कि किसी भी रेखा का जो हल होता है वो उस रेखा पर स्थित होता है। इसका मतलब चार और दो रेखा x माइनस टू वाई पर स्थित होगा, बराबर जीरो पर स्थित होगा। क्या होगा, इसके ऊपर स्थित होगा, लाई करेगा, इस पे संतुष्ट करेगा, स्थित होगा। और रेखा बिंदु चार दो इस रेखा पर भी तो स्थित होगा, तभी तो इसका हल होगा। रेखा three x plus four y बराबर ट्वेंटी पर भी स्थित होगा। अब ध्यान से देखो, यानी कि ये जो बिंदु है चार और दो, जो इसका भी हल हो रहा है और इसका भी हल हो रहा है, वो इन दोनों रेखाओं के ऊपर स्थित है। अब दोनों रेखाओं के ऊपर स्थित है मतलब कोई ना कोई एक कॉमन पॉइंट है, तभी तो दोनों रेखाओं पर स्थित है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, यानी कि इन दोनों रेखाओं में जो कॉमन पॉइंट्स होगा वो इन दोनों का सोल्यूशन होगा, यही हल होगा। अब देखो एक कॉमन पॉइंट्स, अगर दो रेखा है दो रेखा है तो क्या क्या स्थितियां बन सकती हैं। अगर दो रेखाएं हैं तो एक रेखा L1 ऐसे हो सकता है, दूसरा रेखा L2 इसको क्रॉस कर जा सकता है। एक रेखा ऐसे हो सकता है L1 और दूसरा रेखा ऐसे हो सकता है L2, ये दोनों एक दूसरे। तीसरा ये कंडीशन हो सकता है L1 का, L2 का, ये L1 हो गया, ये L2 हो गया। ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ये एक दूसरे पे संपाती हो रहे हैं और ये दोनों क्या है, रेखाएं समांतर। ये तीन सिचुएशन हमने पढ़ा था। अब देखो ये जो चार दो और चार दो दोनों रेखाओं पर आया, यानी कोई बिंदु दोनों में कॉमन हो रहा है, तो कॉमन कहां पे होगा, कोई ऐसी पॉइंट्स होगा जहां पे कॉमन होगा। तो यहां पे देखो कॉमन पॉइंट है भाई, ये ये बिंदु क्या है, इस रेखा पे भी है, इस रेखा पर भी है, तो ये इसका एक हल हो जाएगा। अब यहां से हमको ये समझने वाली बात है, एक जगह सिर्फ कट करके जाएगा तो इसका ऐसी रेखाएं जो एक दूसरे को क्या कर रहे हो, प्रतिच्छेद कर रहे हो, उनका एक अद्वितीय हल होगा, अद्वितीय हल होगा। और अगर रेखा एक दूसरे के ऊपर क्या कर रहा हो, संपाती हो रहा है, तो देखो भैया इस पे जितने बिंदु होंगे, अब आपने अभी देखा एक रेखा के ऊपर कितने हल होते हैं, तो एक रेखा पे अनंत हल होते हैं, क्योंकि अनंत बिंदु इन दोनों के ऊपर कितने कॉमन पॉइंट्स हो रहे हैं, अनंत कॉमन पॉइंट्स हो रहे हैं, तो अनंत हल होंगे, तो इसके कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। और ये दोनों एक दूसरे को कहीं पे टच ही नहीं कर रहे हैं, कोई कॉमन पॉइंट्स नहीं आने वाला है, तो ये क्या होंगे, इसके हल ही नहीं होगा, हल ही नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा। ठीक, तो इसका कोई सोल्यूशन नहीं होगा, इसका सोल्यूशन होगा लेकिन एक ही सोल्यूशन होगा, और इसके इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे तो इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे, तो आप क्या बताओगे कौन सा सोल्यूशन है, एक सोल्यूशन तो आप बता नहीं सकते हो। तो एक सोल्यूशन वाला यानी कोई दो रैखिक समीकरण अगर दिया गया हो और वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें यानी प्रतिच्छेद करें, तो वहां पे एक कॉमन पॉइंट मिलेगा और वो एक कॉमन पॉइंट जो बिंदु होगा उन इन दोनों समीकरणों का वो हल कहलाएगा। अगर एक दूसरे पे संपाती होते हैं, एक दूसरे को एक दूसरे को ओवरलैप कर जाते हैं, तो उसके अनंत इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे, तो उसको आप बता नहीं सकते हो कि कौन सा हल होगा, भैया इनफाइनाइट होगा। और अगर दोनों रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होंगे, क्या होंगे, समानांतर होंगे, तो उसके अनगिनत हल होंगे। ठीक, इतनी बात आपको समझ में आ जानी चाहिए, उम्मीद है ये पॉइंट समझ में आ गया। अब इसको हम लोग ग्राफ के जरिए सॉल्व करते हैं, ग्राफ से कैसे हम इसको सोल्यूशन को देखते हैं कि क्या सोल्यूशन हो सकता है। अब इसके लिए बेहतर होगा कि आप ग्राफ पेपर का ही इस्तेमाल करें जिसमें स्केलिंग बेहतर होता है, आसानी से आपको सोल्यूशंस मिल सकता है। ठीक है, अभी हम लोग लास्ट वीडियोस के अंदर देखा कैसे हम किसी भी रैखिक समीकरण का ग्राफ बनाते हैं। तो पहले तो समीकरण एक ले लो, समीकरण एक से तो x माइनस टू वाई बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। बेटर आपका ऑप्शन ये है कि अगर आपको जानना चाहिए एक रेखा खींचना है तो कम से कम दो बिंदु होने चाहिए। मेरा सुझाव ये है कि आप कोशिश करिए x का एक बार ज़ीरो मान ले लीजिए, y का एक बार ज़ीरो मान ले लीजिए, जिससे आपको आसानी से वो बिंदु मिल जाए। ठीक, अगर फ्रैक्शन पार्ट वाला हिस्सा मत लीजिएगा, ऐसा कोशिश करिएगा अगर ज़ीरो रखने पे फ्रैक्शन आया तो ना रखिएगा, कुछ और पॉइंट्स रख लीजिएगा। यहाँ पे हम लोग x बराबर अगर ज़ीरो लेते हैं तो y बराबर क्या मिलेगा, y बराबर भी ज़ीरो मिलेगा। x बराबर ज़ीरो लिया तो y बराबर भी ज़ीरो। अब y अगर ज़ीरो लोगे तो भैया फिर x ज़ीरो आ जाएगा, तो मतलब दोनों ज़ीरो हो गए ना। तो कोई और बिंदु ले लो, y बराबर टू ले लो, तो y बराबर टू लोगे तो two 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 into two four हो जाएगा, और ये उधर जाएगा तो प्लस फोर हो जाएगा, तो x बराबर फोर आ गया। तो x बराबर आपने y बराबर दो लिया तो x बराबर चार हो गया। तो इसके आपको दो बिंदु मिल गए, तो कौन कौन से बिंदु मिल गया, ज़ीरो ज़ीरो तथा चार और दो। रेखा किस रेखा पर स्थित होंगे, रेखा x माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो पर स्थित होंगे। ठीक, तो ये इस पे स्थित होंगे, ये इसका हल होगा। अब दूसरे वाले समीकरण के लिए लो, three x plus four y बराबर ट्वेंटी। अब आ, समीकरण यहाँ पे लिख लो, समीकरण दो से सिंपल एकदम ऐसे ही आप करते जाओगे, आसानी से आपका सॉल्व हो जाएगा। और आप एक छोटा सा बॉक्स बनाइए जिसमें एक में x की वैल्यू रख लीजिए, एक में y की वैल्यू रख लीजिए, दो वैल्यू आपको लेना है, एक बार x ज़ीरो रख लो, एक बार y ज़ीरो रख लो। तो x ज़ीरो रखोगे तो देखो x ज़ीरो रखा, y बराबर आपको क्या मिल जाएगा, पांच मिल जाएगा। Y बराबर दो रख लो, देखो y बराबर अगर दो रखो, दो चौको आठ, हाँ तो y बराबर दो रखोगे तो ये जाएगा उधर, तो बीस में से आठ जाएगा तो बचेगा बारह, बारह x में से तीन से भाग दोगे तो कितना आएगा चार, बारह में भाग दोगे चार से, सॉरी तीन से तो कितना आएगा चार। तो आपके पास अभी बिंदु मिल गया जीरो और पांच तथा क्या मिल गया चार और दो। रेखा किस रेखा पर स्थित होंगे, three x plus four y बराबर ट्वेंटी पर क्या होंगे, पर स्थित होंगे। अब इसको आप ग्राफ बनाओ तो देखो आपके पास x वाली बिंदु मिल गई, y वाली भी बिंदु मिल गई, ये आपका x अक्ष हो गया, ये y अक्ष हो गया, ये कहां से कहां तक जा रहा है, जीरो जीरो और चार दो, ये आपका जीरो जीरो है तो वो हो गया x, x dash y dash. ठीक, अब देखो जीरो जीरो तो जीरो जीरो तो यही हो गया, चार और दो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, तो चार और दो, x चार हो गया, y दो हो गया, यानी कि यहाँ ये आपका चार और दो हो गया इस वाले रेखा का। तो इसको पहले मिला लो। अब देखो यहाँ पे हमारे पास तीन क्वेश्चंस हैं जिसमें दो दो ग्रुप दिया हुआ, दो दो पेयर दिया हुआ रैखिक समीकरण का, इनको हम लोग को ग्राफीय निरूपण करते हैं, ग्राफ द्वारा इसका सोल्यूशन ज्ञात करते हैं। तो चलो आओ देखते हैं। ठीक है, इसका अभी हमने सॉल्व किया, x माइनस टू वाई बराबर zero, three x plus four y बराबर ट्वेंटी। तो इसका क्या आया था आपने देखा अभी, अगर x बराबर जीरो रख लो, ऐसे ही रख लो, कर लो, x बराबर जीरो रखोगे तो y बराबर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो x बराबर जीरो, y बराबर जीरो, एक बिंदु आपको मिल गया जीरो जीरो।
और y बराबर टू रख लो। Y बराबर टू रखोगे तो अभी हमने रखा था y बराबर टू वन टू, y बराबर हमने टू रखा तो टू टू फोर, y बराबर टू और x बराबर फोर आपको दे देगा, तो टू और फोर ये मिला आपको फोर और टू। X बराबर आपने जीरो रखा तो y बराबर आपको पांच मिला, ये तो जीरो और पांच मिला, ठीक। और y बराबर आपने टू रखा तो x बराबर क्या मिल गया, चार मिल गया। तो ये, तो ये आपका L1 रेखा और L2 रेखा। तो यहाँ पे एक सोल्यूशन हो रहा है। तो देखो ध्यान से, ये आपने ग्राफ बना लिया, ये हम लोग लास्ट क्वेश्चन में इसी को हम लिए थे एग्जांपल के तौर पे। तो ये इसका ग्राफ ऐसे बना था, फोर पॉइंट फोर और दो पर ये एक दूसरे को क्या कर रहा है, कट कर रहा है। तो एक जगह कट रहा है तो इसके कितने हल हो रहे हैं भैया, अद्वितीय हल हो रहा है। भाई देखो एक ही जगह तो कट रहा है तो इसके कितने हल होंगे भाई, ये चार और दो जो है वो देखो दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है। चार यहाँ पे रखोगे तो चार और दो दूनी चार, चार माइनस चार बराबर जीरो, चार तीन बारह, दो चौको आठ, तो बारह और आठ बीस। देखो दोनों को, इसके अलावा आप कुछ भी इसमें रखोगे दोनों को सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्योंकि हमको पता है कि एक रेखा के अंदर कितने हल होते हैं, अनंत हल होते हैं। दूसरे वाला रेखा भी है वो भी, उसमें भी अनंत हल होंगे, क्योंकि इस पे जितने बिंदु होंगे सबके सब हल होंगे, इस पे जितने बिंदु होंगे इसके सबके सब हल होंगे। लेकिन ये जो बिंदु है भैया दोनों पे एक ही जगह तो है, तो ये ऐसा एक बिंदु है चार और दो जो दोनों को संतुष्ट कर रहा है, दोनों को सेटिस्फाइड कर रहा है, यानी इसके लिए भी दोनों तरफ एल एच एस और आर एच एस को क्या कर दे रहा है, बराबर कर रहा है, और इस समीकरण के लिए भी एल एच एस और आर एच एस को क्या कर रहा है, बराबर कर रहा है। तो यहाँ पे एक अद्वितीय हल मिलेगा। इस वाले रेखा की बात करें हम लोग, इन दोनों रैखिक समीकरणों की बात करें तो देखो क्या करते हैं, कर लेते हैं इसको छोटा सा। इसका हम लोग यहाँ पे यक्स ले लो, यहाँ पे वाई ले लो, ठीक है। तो यक्स बराबर अगर जीरो रखोगे तो वाई बराबर थ्री मिल जाएगा, ठीक। वाई बराबर अगर वन रखोगे तो छह, नौ में से छह जाएगा तो थ्री, सॉरी नौ, नाइन में से थ्री जाएगा तो छह बचेगा, और दो से भाग दे दोगे तो तीन बच जाएगा, ठीक। ये आपका पहले वाले समीकरण के लिए बिंदु मिल गया जीरो और थ्री, और एल वन के लिए मिल गया और थ्री और वन, ठीक है। फटाफट करते हैं शॉर्टकट में, दूसरे वाले के लिए ले लो, तो यहाँ पे एक्स यहाँ पे वाई। अब देखो अगर यहाँ पे हम लोग x बराबर क्या रख दें, जीरो रख दें, तो y बराबर क्या मिलेगा, थ्री, और y बराबर अगर हम लोग वन रखेंगे, हाँ y बराबर वन अगर रख लोगे तो देखो ये छह हो जाएगा, अट्ठारह में छह जाएगा बारह बचेगा, और x भाग दोगे तो थ्री आएगा। तो एल टू रेखा के लिए क्या मिल गया आपको, जीरो और थ्री, और क्या मिल गया, और थ्री और वन मिल गया। मतलब आप देखो एल वन और एल टू दोनों सेम सेम है। मतलब अगर अगर हम लोग इसका ग्राफ बनाएंगे, देखो जीरो और थ्री, जीरो और थ्री मतलब ये जीरो और थ्री, थ्री और वन, थ्री और वन, तो ये तीन और एक हो गया, और ये जीरो और तीन हो गया। तो इन दोनों को मिलाते हुए चले जाओ।
यहां से आप एल वन कह लो यहां तक, या आगे बढ़ा लो भैया दोनों, ये एल वन एल टू दोनों एक ही पे हैं, ठीक। तो एल वन एल टू दोनों एक ही पे। अब आप देखो दोनों क्या हो गए, दोनों रेखा एक ही पे लाई कर गया, दोनों संपाती हो गए, तो ये संपाती रेखा हो गया, संपाती रेखा हो गया। और आप बताओ इस पे कितने हल होंगे, तो इस रेखा पे अनंत बिंदु है तो कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। इस वाले पे आ जाओ, तो एल वन के लिए आ जाओ, यहाँ पे एक्स ले लो, यहाँ पे वाई ले लो। एक्स अगर जीरो रखोगे तो वाई क्या मिलेगा, दो मिलेगा। वाई अगर जीरो रखोगे तो एक्स क्या मिलेगा, चार मिलेगा। एल टू रेखा के लिए ले लो, एक्स यहाँ पे वाई, एक्स अगर जीरो रखोगे तो एक्स जीरो हो गया तो वाई क्या मिलेगा आपको, तीन मिलेगा। वाई जीरो रखोगे तो एक्स क्या मिलेगा, छह मिलेगा, ठीक। अब इसको बना लो, ये एक्स एक्सेस एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है, ठीक है। अभी ले लो पहले वाला जीरो और दो, तो जीरो और दो कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, और चार और जीरो, चार जीरो यहाँ पे होगा। तो इन दोनों को मिलाते हुए रेखा खींच दिया आपने। उसके बाद इसमें जीरो और तीन, तो जीरो तीन यहाँ पे हो गया, और जीरो और छह, छह और जीरो, तो छह जीरो ये रहा गया। अब देखो ये दोनों पैरेलल रेखा बनेगी, क्या बनेगा, ये एल वन रेखा हो गया, ये एल टू रेखा, जो कहीं पे भी नहीं काटेगी, पैरेलल होगा तो कहीं पे कटेगा नहीं कटेगा, तो इसके कितने हल होंगे, कोई हल नहीं होगा भैया, कोई हल नहीं होगा। तो देखो ये तीन क्वेश्चन है आपके जो आपने ग्राफ द्वारा सॉल्व किया और आपने इसके हल निकालने की कोशिश की। तो आपको पहले वाले क्वेश्चन में दो रेखाएं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, प्रतिच्छेद कर रही हैं, जहां प्रतिच्छेद कर रहा है वो इसका हल है, वही बिंदु हल है जिसपे, जिस बिंदु पे ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं वो हल है। दो रेखाएं एक दूसरे को संपाती हो जा रही है, कोइंसाइड हो जा रही है, तो ये इसके कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। ये दो रेखाएं पैरेलल है तो इसके कितने भी हल नहीं है। ये जब आप ग्राफ पेपर बनाओगे एक्यूरेट बनेगा, एग्जैक्ट बनेगा, आपको एकदम आसानी से पैरेलल दिखाई देगा, ठीक है। अब हम लोग को इन तीनों क्वेश्चंस का एक चीज मालूम चल गया कि इसके कितने हल होने वाले हैं, इसके कितने हैं, ये अद्वितीय हल होने वाला है, अद्वितीय हल है इसका, यानी एक ही हल है। इसके कितने हल है, अनंत हल है, अनंत हल है। और इसके भैया कोई हल नहीं है, ये चीज हम लोग को पता है। अब एक चीज और जो हम लोग को सीखना है, और एक पॉइंट और है जिसके हल होते हैं, जैसे ये अद्वितीय हल है लेकिन हल है, और ये संपाती रेखा अनंत हल है, इसके भी हल है, तो ये दोनों संगत युग्म कहलाते हैं, और इस जिसका कोई हल नहीं होता उसको असंगत युग्म कहते हैं। यानी ये ऐसे दो रेखाएं जिनका युग्म असंगत है और ये दोनों ऐसे रेखाएं हैं जिनका युग्म क्या है, संगत युग्म है। तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। ठीक, अब बिना हम लोग सॉल्व किए हम लोग कंपैरिजन करके इन दोनों रेखाओं के गुणांकों के अनुपातों का कंपैरिजन करके हम बता सकते हैं कि ये भैया इसके कितने हल होंगे बिना ग्राफ बनाए। तो उसको देखते हैं। अब देखो, सबसे पहले तो हम लोग को अगर जब इस कंपैरिजन करने के जरिए अगर हम लोग को जानना है कि किसी भी रैखिक समीकरण युग्म के कितने हल होंगे, अद्वितीय हल होगा या अनंत हल होगा, या ये समीकरण जो है वो संगत युग्म है, जो दोनों समीकरण दिए गए हैं वो संगत युग्म है या नहीं है, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है a x plus b y plus c बराबर जीरो, इस फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा और इससे तुलना करके हमको समीकरणों का ए और बी निकालना पड़ेगा। तो इस वाले समीकरण को हम लोग तुलना करते हैं a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो से तुलना करने पे एक्स माइनस टू वाई बराबर जीरो। अब यहाँ पे देखो तुम्हारा ए वन क्या है, वन है, बी वन क्या है, माइनस टू है, सी वन क्या है, जीरो है। अगर इस समीकरण को तुलना करो three x plus four y बराबर ट्वेंटी, इसकी तुलना आप a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो। अब सी टू में लेना है तो इसको आप क्या करिए, इस साइड में रखिए, यानी बराबर जीरो के फॉर्मेट में। अब यहां से आपको ए टू मिला थ्री, बी टू मिला आपको चार, सी टू मिला आपको माइनस ट्वेंटी। ठीक, यहां से a one b one c one, यहां से a two b two c two, ये मिल गया। अब इनका कंपैरिजन हम देखेंगे, इनके अनुपात को देखेंगे, क्या a one upon a two बराबर b one upon b two. ठीक, अगर ये दोनों नॉट इक्वल होंगे, ध्यान से सुनिएगा, a one upon a two not equal to b one upon b two होगा तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक अद्वितीय हल होगा। ठीक, तो देखते हैं ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ए वन क्या है, वन, ए टू क्या है, थ्री, बी वन क्या है, माइनस टू, बी टू क्या है, चार। तो देखो अगर इसको हम कट कर दें तो एक बटा दो आएगा, तो एक बटा तीन माइनस एक बटा दो, दोनों बराबर है क्या, नहीं। तो अगर a one upon a two not equal to b one upon b two होगा तो ऐसे रैखिक समीकरण के कितने हल होंगे, एक यूनिक हल होगा, अद्वितीय हल होगा और वो संगत युग्म होंगे, संगत युग्म होंगे, कंसिस्टेंट युग्म कहलाएंगे, संगत युग्म होंगे। ठीक, अद्वितीय हल होगा अगर a one upon a two not equal to b one upon b two है। ठीक, इसका देखते हैं, देखो अब यहाँ पे डायरेक्ट मैं तुलना कर रहा हूं, तो ए वन यहाँ पे आपको क्या मिलेगा दो, बी वन आपको क्या मिलेगा थ्री, सी वन क्या मिलेगा माइनस नाइन। देखो ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। ए टू आपको क्या मिलेगा चार, बी टू आपको क्या मिलेगा छह, सी टू आपको क्या मिलेगा माइनस अट्ठारह। अब यहां पे देखो A one upon A two वो क्या है दो बटा चार, B one upon B two वो क्या है तीन बटा छह, C one upon C two क्या है माइनस नाइन अपान माइनस अट्ठारह। तो A one upon A two बराबर एक बटा दो, B one upon B two बराबर एक बटा दो और C one upon C two बराबर एक बटा दो। अभी देखो ध्यान से सब एक बटा दो आया, यानी कि A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two. यानी अगर A one upon A two बराबर B one upon B two और बराबर C one upon C two, तीनों बराबर आ जाते हैं, तीनों का अनुपात A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two का, तो इसके कितने हल होंगे? अनंत हल होंगे। अनंत हल, अनंत हल होंगे। कितने हल होंगे? अनंत। क्यों अनंत हल होंगे? क्योंकि दोनों संपाती रेखा है, यानी जब भी संपाती रेखा होगा तो वो उसके अनुपात, दोनों रेखाओं के अनुपात क्या होंगे? बराबर होंगे। A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two. और अब इसकी हम बात कर लेते हैं, और ये संगत हल होंगे ही होंगे, ये भी संगत हल है, जिसके हल होते हैं वो संगत युग्म होता है, संगत युग्म रैखिक समीकरण है, और जिसके हल नहीं होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? असंगत रैखिक समीकरणों का युग्म होता है, यानी असंगत, असंगत युग्म होते हैं। ठीक, अब यहाँ पे तुलना कर लेते हैं, तो यहाँ पे देखो ए वन आपको मिलेगा वन, बी वन आपको मिलेगा टू, सी वन आपको मिलेगा माइनस चार। देखो ये इधर आना चाहिए, है ना, इधर होना चाहिए, उधर जीरो होना चाहिए, तभी तो आप तुलना करते हो। किससे तुलना करते हो? A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो से तुलना करते हो। तो इसी फॉर्मेट में ये भी तो लिखा होना चाहिए, तब तुलना करेंगे। तो ऐसे ही आप तुलना करोगे तो ए टू आपको दो मिलेगा, बी टू आपको चार मिलेगा, सी टू आपको माइनस बारह मिलेगा। तो A one upon A two की तुलना करोगे तो क्या मिलेगा? देखो ए वन वन है और ए टू टू है। B one upon B two करोगे तो बी वन देखो क्या दो है, बी टू आपका चार है, तो एक बटा दो हो जाएगा। C one upon C two करोगे तो सी वन क्या है माइनस चार है और माइनस बारह है सी टू, एक बटा तीन। तो यहां पे आप ध्यान से देखो A one upon A two बराबर B one upon B two आया है और not equal to C one upon C two. तो ये चीजें होंगी। अब ध्यान से समझ लो कि जब अद्वितीय हल होगा तब क्या होगा, A one upon A two not equal to होगा B one upon B two के, और जब A one upon A two equal to होगा B one upon B two equal to होगा C one upon C two, तो दोनों रेखाएं संपाती होंगी और उसके कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। इन दोनों स्थिति में जब अद्वितीय हल होगा और जब अनंत हल होंगे, दोनों स्थितियों में संगत युग्म के रैखिक समीकरण कहलाएंगे। और जब A one upon A two not equal, equal to B one upon B two not equal to C one upon C two होगा, तब दोनों रेखाएं समांतर होंगे और उनके कोई हल नहीं होंगे, और ऐसे रैखिक समीकरण युग्म को असंगत कहते हैं। ठीक, असंगत युग्म कहेंगे। तो ये चारे चीजें इंपॉर्टेंट है। अब इसके बेसिस पे हम अगला एक्सरसाइज 3.2 का करेंगे। अगले वीडियोस के अंदर हम सारे एक एक, एक सवाल एक्सरसाइज के अंदर करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट करिए कमेंट बॉक्स में। अगर आप हम आ, वीडियो आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, और हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलो, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करो जिससे हर बच्चे तक पहुंच सके। तब तक के लिए बाय बाय।